So uh, welcome to all on this third lecture. Okay, so in this lecture हम दे हम क्या पढ़ेंगे, tuberculosis, ठीक है, hepatitis, पॉलीमाइलाइटिस एंड डायप्थेरिया, ठीक है। तो चार डिसीजेस हैं, ठीक है, तो इनके बारे में पढ़ेंगे। और आपको पता चल पता <clears throat> आपको पता होगा कि ये पेपर कौन सा है आपका, health education and community pharmacy, ठीक है, एग्जाम जिसका ट्वेंटी को आपका होना है, ठीक है। तो इसमें सबसे पहले हम tuberculosis, आपको पता है कि it is a bacterial disease, ठीक है, और क्रोनिक disease है, थोड़ा डेंजर disease है। किसके द्वारा काज की जाए काज की गई है, माइकोबैक्टीरियम tuberculosis, ठीक है। A non motile slow growing non spore forming aerobic bacillus. Aerobic means जो ऑक्सीजन की प्रेजेंस में रहते हैं, ठीक है। स्पीसीज कौन सी है, बैसिलस, ठीक है। तो इसमें क्वेश्चन बस यही बन सकता है कि आपका जो tuberculosis है किससे होता है, disease किससे होती है, तो माइकोबैक्टीरियम tuberculosis, ठीक है। थोड़ा बहुत ध्यान रखना कि नॉन मोटाइल बैक्टीरिया है, ठीक है। नॉन मोटाइल मतलब इसमें फ्लैजिला नहीं होते हैं, ठीक है, स्लो ग्रोइंग है, ठीक है, एंड नॉन स्पोर, इसमें कोई स्पोर फॉर्मेशन नहीं होता है, ठीक है। तो आपका मेन पॉइंट यही है इसमें, ठीक है। नेक्स्ट जाते हैं मोड ऑफ ट्रांसमिशन इसका किसका होता है, ड्रॉपलेट ड्रॉपलेट इन्फेक्शन, ठीक है। जैसे वाटर में है अगर बैक्टीरिया, ठीक है, और किसी कंटेमिनेशन से आपकी बॉडी तक पहुंचता है तो आपको होने के चांसेस ज़्यादा हो जाएंगे, आपको क्या, tuberculosis, ठीक है। By direct contact, direct contact किसी को है, ठीक है, किसी सपोज that कोई पर्सन ऐसा है जिसके tuberculosis ऑलरेडी है, ठीक है, तो चांसेस हैं उसके एक्सटर्नल बॉडी पे भी ए, मतलब माइकोबैक्टीरियम tuberculosis के होने के, ठीक है। तो अगर आप टच करते हो उसको तो इन्फेक्ट मतलब स्प्रेड हो सकता है एक वन पर्सन टू अनदर, ठीक है। इनहेलेशन ऑफ डस्ट पार्टिकल्स, ठीक है। सपोज एक डस्ट पार्टिकल्स छोटे छोटे पड़े हैं कहीं पे, वहां पे बैक्टीरिया है और आप इनहेल कर लूँ, ठीक है, थ्रू नोज, then क्या होगा आपका, आपको इन्फेक्शन हो जाएगा किस, ठीक है, इस बैक्टीरिया से, तो आपको tuberculosis होने के चांसेस हैं। By using contaminated food articles, अगर आप फूड जो ले रहे हो या डाइट ले रहे हो वो कंटेमिनेटेड है उस बैक्टीरिया से, तो आपके बॉडी के अंदर जाने के चांसेस हो जाएंगे, ठीक है। तो ये सारे हैं ट्रांसमिशन के, ठीक है। तो इंक्यूबेशन पीरियड है फोर टू सिक्स वीक, ठीक है। फोर टू सिक्स वीक के अंदर आपको उस आपको disease का पता चल जाएगा कि आपको tuberculosis हुआ है, ठीक है। तो सपोज that आज अगर आपके बॉडी के बॉडी के अंदर आपका ये माइकोबैक्टीरियम tuberculosis इंटर कर गया, तो आफ्टर फोर टू सिक्स वीक वो डेवलप कर जाएगा और disease पैदा कर देगा tuberculosis, ठीक है। सिम्टम्स क्या है, आपको आपका वेट कम हो जाएगा, फैटिग, ठीक है, हार्डी कफ, कफ के चांसेस हैं, आपकी चेस्ट में पेन हो सकता है। तो ये सारे सिम्टम्स हैं, ठीक है। कोई किसी भी पर्सन को अगर tuberculosis है तो ये सारे उसको सिम्टम्स अराइज हो जाएंगे उसकी बॉडी पे, ठीक है। prevention कैसे, prevention एंड कंट्रोल, ठीक है। तो prevention एंड कंट्रोल में क्या है, early diagnosis by examination of स्पुटम, ठीक है, चेस्ट एक्सरे, ठीक है, एंड ट्यूबरकुलिन टेस्टिंग, इसके लिए ट्यूबरकुलिन टेस्टिंग होता है, ठीक है, चेस्ट का एक्सरे होगा, ठीक है, और बहुत सारे एग्जामिनेशन जैसे स्पुटम जैसे हैं, ठीक है। तो ये सारे क्या हैं, डायग्नोज करने के तरीके हैं अगर किसी पर्सन को क्या हुआ tuberculosis, ठीक है। Isolation of infected person and treatment in hospital, उस पर्सन को क्या करो, आइसोलेट कर दो और उसको हॉस्पिटलाइज करो, ठीक है। तो इससे मतलब उस disease पे हम उसकी रोकथाम कर सकते हैं, ठीक है। Disinfection of handkerchiefs use for nasal discharge by burning, तो डिसइंफेक्शन ऑफ हैंडकरचीफ्स, ठीक है, use for nasal discharge by burning, ये बहुत इंपॉर्टेंट तो नहीं है, बट आपका जो दो ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट फॉर that. BCG vaccine, ठीक है, तो इसका जो prevention के लिए यूज हो रही है बीसीजी वैक्सीन जो ऑलरेडी ऑलरेडी मार्केट में अवेलेबल है, ठीक है। तो ठीक है, बीसीजी वैक्सीन, तो which vaccine is use for tuberculosis, then what is the answer? Answer will be the BCG vaccine, ठीक है। तो at the time of birth, birth के टाइम ही लगती है, till the age of twenty days by intradermal injection of zero point zero zero point zero five M L और जीरो पॉइंट वन एम एल, ठीक है। तो ये आपका कितना इंजेक्शन है, zero point zero five M L, ठीक है, कौन सा है, बीसीजी वैक्सीन, ठीक है। तो ये इंजेक्ट किया जाता है ड्यूरिंग बर्थ, ठीक है, एज ऑफ ट्वेंटी डेज, ठीक है। तो ये ध्यान रखने वाली है कौन सी वैक्सीन यूज हो रही है, इससे क्वेश्चन अराइज हो सकता है। नेक्स्ट है hepatitis. hepatitis क्या है, ये वायरल disease है और इसको हम बोलते हैं वायरल hepatitis, ठीक है। Caused by two types of viruses, one is hepatitis A and another hepatitis B, ठीक है। तो H A V and H B V, ठीक है, ये क्या है, hepatitis वायरस के टाइप्स हैं, ठीक है। तो hepatitis किससे होगा, ये होगा आपका hepatitis वायरस से, ठीक है। ये क्वेश्चन आ सकता है और टाइप्स का आ सकता है। तो H A V and H B V, ये दो टाइप हैं इसके। Hepatitis the disease is most common among children and adults, ठीक है। और ये आपका tuberculosis किसमें था, चिल्ड्रंस में, न्यूली बॉर्न जो बेबीज होते हैं उसमें, ठीक है। तो चिल्ड्रन एंड एडल्ट्स में क्या है, hepatitis ए होने के चांसेस सबसे ज्यादा है। Causative agent hepatitis A is enterovirus, hepatitis A virus, ठीक है। ये कैसा है, इंट्रोवायरस, ठीक है। वायरस जितने भी होते हैं ये क्या करते हैं, अगर बॉडी के अंदर आपके जाएँगे तो वो लिविंग जैसा बिहेव करेंगे और आपकी बॉडी की मेटाबॉलिज्म और डीएनए का यूज करके अपनी कॉपी खुद बनाएँगे, ठीक है। It multiplies in heterocyst and is characterized by fever, chills, headache, fatigue and generalized weakness. Uh, okay, weakness, pain followed by anorexia, nausea, vomiting, dark urine and jaundice. तो ये सारे सिम्टम्स हैं किसमें दिखेंगे आपके hepatitis ए के पेशेंट में, ठीक है, जिसको हुआ है, ठीक है। फीवर पता है, ठीक है, उसको थोड़ा हेडेक होगा, फटीग होगा, जनरलाइज वीकनेस, पेन, ठीक है। तो ये सारे सिम्टम्स हैं, ठीक है। तो पूछ सकता है कि what is the major symptoms for hepatitis A infected person, ठीक है। तो ये सारे उसके सिम्टम्स हो जाएँगे, ठीक है।
नेक्स्ट है मोड ऑफ ट्रांसमिशन, ठीक है। ट्रांसमिशन आइदर फीकल और ऑरल रूट से हो सकता है। Faecal oral route, it is through the contaminated water, milk, food directly from person to person, ठीक है। तो ये सारे मतलब इससे कांटे मतलब a one person to another transmit हो सकता है। Parenteral route through needle blood और ब्लड प्रोडक्ट, बट इट्स रेयर, ठीक है। तो ठीक है, बट इसका क्या यहाँ पे इन्होंने लिख दिया रेयर, मतलब बहुत कम चांसेस हैं नीडल से स्प्रेड होने के ब्लड और ब्लड प्रोडक्ट्स के, ठीक है। सेक्सुअल ट्रांसमिशन अगर मेनली अमंग होमोसेक्सुअल मैन, ठीक है, तो ये भी एक ट्रांसमिशन का इसका तरीका है। तो mode of transmission faecal route और फीकल ऑरल रूट हो गया, पेरेंटल रूट हो गया, and third is sexual transmission, ठीक है। तो तीन इसके रीजन हो, हो गए किसके, hepatitis ए के स्प्रेड होने में, ठीक है। इंक्यूबेशन पीरियड इसका fifteen to forty five days, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आ सकता है आपका, what is the time period of, what is the incubation period of hepatitis A, ठीक है। तो कौन सा आंसर, fifteen to forty five days. बस इट, इसमें क्या था आपका, tuberculosis में कितना है, फोर टू सिक्स वीक, इसमें भी फोर्टी टू डेज अराउंड, ठीक है। तो थोड़ा इसका ध्यान रखना है, ठीक है। prevention एंड कंट्रोल, कैसे उसको रोकथाम किया जा सकता है, हम कैसे उसको कंट्रोल करेंगे। तो आइसोलेशन ऑफ केसेस, ठीक है, आइसोलेट कर दो उस पेशेंट को, डिसइंफेक्शन ऑफ फीसेस एंड इससे थोड़ा आपको दूर रहना चाहिए। प्रोवाइडिंग सेफ वाटर सप्लाई, आप जो भी वाटर ले रहे हो वो प्योर होना चाहिए। Sanitary disposal of human excreta, एक पर्टिकुलर जगह पे ह्यूमन एक्सक्रीटा को हम थ्रो करेंगे। एडॉप्टिंग एंटी फ्लाई मेजर्स, ठीक है। तो ये सारे आपके क्या हो गए, आपके इस prevention एंड कंट्रोल में ये सारे फैक्टर्स हो गए। Prevention simple measure of personal hygiene such as hand washing after toilet and before meal, ठीक है। तो ये सारे तो आपको पता होंगे। Proper sterilization of needles and syringe, जो भी आप नीडल एंड सिरेंज यूज करें वो प्रॉपर स्टरलाइजेशन उसका होना चाहिए, मतलब माइक्रो ऑर्गेनिज्म फ्री होना चाहिए, ठीक है। स्टरलाइजेशन, ठीक है, तो स्टरलाइजेशन का मतलब क्या हुआ, free of micro organism by giving human normal immunoglobulin to all controls, ठीक है। तो इम्यूनोग्लोबिन क्या होते हैं, ये आपकी इम्यूनिटी को बूस्टअप करते हैं, ठीक है। तो आप उस ह्यूमन जिस ह्यूमंस को अगर इम्यूनोग्लोबिन दी जाती है तो वो, वो एक्ट करेंगे एट ए एक्ट एज ए कैसा इम्यूनोग्लोबिन, ये एंटीबॉडीज हैं, ठीक है। तो ये एंटीबॉडीज कोई भी वायरस अगर अटैक करेगा तो ये फाइट करे, करेंगे उससे, ठीक है। तो ये भी एक तरीका है इसका फॉर prevention एंड कंट्रोल, ठीक है। hepatitis बी क्या है, causative agent is hepatitis B virus, H B V मतलब कहा जाता है सार्ट में, ठीक है। This is also called serum hepatitis, इसको हम क्या बोलते हैं, serum hepatitis. It is the major systematic infection, major pathology in liver, ठीक है। तो लीवर में चांसेस होने का ज्यादा है इसमें। मोड ऑफ ट्रांसमिशन क्या है, ब्लड ट्रांसफ्यूजन से हो सकता है, इनएडेक्वेटली स्टरलाइज्ड सिरिंजेस, मतलब जो भी जिसमें माइक्रो ऑर्गेनिज्म है उन सिरेंजेस से हो सकता है, ear piercing and sexual contact, ठीक है। Transmission from H B V carrier mother to their babies, ये मदर से बेबी में ट्रांसफर हो सकता है। इन्फेक्शन में भी ट्रांसमिटेड बाय किसिंग, किसिंग से भी ये जा सकता है। Body secretion such as saliva, semen are also infective, ठीक है। तो ये सारे मतलब मोड ऑफ ट्रांसमिशन हो गए, ठीक है। इंक्यूबेशन पीरियड कितना है, सिक्सटी टू एट्टी डेज, तो इसका इंक्यूबेशन पीरियड सबसे ज़्यादा देख लो, ठीक है। तो इंक्यूबेशन पीरियड ध्यान रखना है, ठीक है। ट्रांसमिशन कैसे होगा ये भी ध्यान रखना है आपको, कॉजेटिव एजेंट, ठीक है, ये इसी से क्वेश्चन बनेंगे। prevention एंड कंट्रोल कैसे कर सकते हो, active immunisation with hepatitis B, उसका जो भी वैक्सीन्स हैं, वैक्सीन आप जिसको हुआ उस पहले से ही पर्सन को दी जानी चाहिए, जिस जिससे उसके अंदर उसको कंट्रोल करने के लिए एंटीबॉडीज ऑलरेडी प्रेजेंट हो, ठीक है। तो hepatitis बी क्या क्या करेगा, जब भी hepatitis का अटैक होगा वो एंटीबॉडीज फाइट करेंगी और प्रिवेंट करेंगी उस hepatitis बी को होने में, ठीक है। The first two doses at the interval of one month and third dose of six month. तो ये मतलब hepatitis B vaccine three doses of one M L each, तीन डोजेस दी जाती हैं। First two doses at the interval of one month and third dose six month after second dose, ठीक है। तो ये भी एक तरीका है इम्यूनाइजेशन का। The hepatitis B immunoglobulin should be given immediately, ठीक है, after incident incubation ideally within the six to eight hour, ठीक है। तो जब भी हो जाए तो उसको हम इम्यूनोग्लोबिन दे के भी थोड़ा प्रिवेंट मतलब prevention एंड कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है। Screening of blood donors for H B V infection, ठीक है। नेक्स्ट है proper sterilization of needle and syringes, ये सारे कॉमन है। Providing health education to community, ठीक है। अगर ये सारे फैक्टर्स आए, ये सारे पॉइंट मतलब या पॉइंट कह लो या फिर सारे तरीके अपनाए जा रहे हैं, then chances हैं उसको वो disease ना होने के, ठीक है, हम उस पर कंट्रोल कर सकते हैं। नेक्स्ट है पोलियोमेलाइटिस। पोलियोमेलाइटिस क्या होता है, ये है आपका पोलियोमेलाइटिस आर इन्फेंटाइल पैरालिसिस, इसको हम क्या बोलते हैं, इन्फेंटाइल पैरालिसिस, ठीक है, जिसको हम पोलियो बोलते हैं। Is an acute infectious viral disease of human alimentary tract but may be affect the nervous system resulting in paralysis. तो पोलियोमेलाइटिस वायरस ये आपका क्या है, वायरस है और अफेक्ट करता है नर्वस सिस्टम और आपके ह्यूमन एलिमेंट्री ट्रैक्ट को, ठीक है। तो जिससे क्या होता है आपका पैरालिसिस बॉडी में आपने देखा होगा पोलियो पेशेंट को, उनमें पैरालिसिस हो जाता है, तो उनका मतलब ये नर्वस सिस्टम अफेक्ट हो जाता है उनका, ठीक है। पहले क्या अटैक करेगा एलिमेंट्री ट्रैक्ट पे, बट धीरे धीरे वो नर्वस सिस्टम को भी अफेक्ट करने लगता है, ठीक है। The extent of is depend upon the damage done at the nerve cells by the virus, ठीक है। तो बस इतना ध्यान रखना, पोलियोमाइलाइटिस क्या है, पोलियो वायरस जिसको बोलते हैं, और ये एक्यूट इन्फेक्शियस वायरल disease है, ह्यूमन एलिमेंट्री कैनाल में अटैक करता है, but after that nervous system भी अफेक्ट होता है, तो बॉडी पैरालिसिस, बहुत सारे ऑर्गन्स पैरालाइज्ड हो जाते हैं, ठीक है।
Causative agent क्या है? It is a virus which has three serotypes designated as type one, two and three. तो पोलियोमाइलाइटिस, ठीक है, कितने टाइप से है? टाइप वन, टू, थ्री, ठीक है। ट्रांसमिशन का मोड क्या है? Mainly spread by from person to person, okay. Droplet infection during acute stage of disease when virus is present in pharynx, ठीक है। It is directly spread through contaminated finger. ठीक, कंटामिनेटेड डिसीजेस क्या होती है, मैंने उस पर इसके फर्स्ट लेक्चर में डिस्क्राइब किया था। जो, जो डिसीजेस टच करने से वन पर्सन टू, अगर हम हमारे है वो disease, ठीक है, कोई भी disease और दूसरा पर्सन को टच कर लिया तो उसको भी हो गया या स्प्रेड हो गया, तो उसको बोलते हैं कंटामिनेटेड, ठीक है। तो contaminated fingers indirectly through contaminated water, milk and food. Incubation period इसका सेवन टू ट्वेंटी वन डेज है, but may vary from three to thirty five days, ठीक है। prevention एंड कंट्रोल हम कैसे कर सकते हैं उसका? Polio can be prevented by acute immunization of all infants and children up to five years of age with oral polio vaccines, ठीक है। तो five years, up to five years जब बच्चे की एज हो जाए तो उसको हम क्या करते हैं, पोलियो वैक्सीन दिया जाता है, जिसको हम ओपीवी भी बोलते हैं, ठीक है। तो antibodies may be given to prevent respiratory complications, so ठीक है, it is a type of antibodies may be given to prevent respiratory complications. Complication मतलब जो भी सिम्टम्स हैं रेस्पिरेशन के, उनको हम सही करने के लिए, ठीक है। फिर आते हैं डिप्थीरिया क्या होता है, ठीक है। Diphtheria is an acute infectious disease. क्या है? Acute infectious disease of upper respiratory tract caused by the toxicogenic gram positive bacillus, name is Corynebacterium diphtheriae, ठीक है। तो डिप्थीरिया किससे काज हो, काज होता है? कोरिनेबैक्टीरियम डिप्थीरिया, ठीक है। ट्रांसमिशन का मोड क्या है? Mainly spread from person to person, मतलब it is a contaminated disease. Droplet infection through cough and sneezing, ठीक है। अगर किसी पर्सन को डिप्थीरिया है और वो उसका कफ की ड्रॉप या स्नीजिंग का ड्रॉप दूसरे पर्सन तक पहुंचता है तो उसको चांसेस हैं डिप्थीरिया होने के। इनडायरेक्टली तो fomites infected by nasopharyngeal secretion of patients, for example spoon, cups, toys and thermometers. तो ये सारी कंटामिनेटेड डिसीजेस हैं, ठीक है। इनको पीरियड, पीरियड कितना है? टू टू फोर डेज, ठीक है। prevention कैसे कर सकते? Prevention and control, do early detection of cases. अगर आपको लग रहा है कुछ सिम्टम्स आपको एराइज हो रहे हैं तो अर्ली स्टेज में ही आप डॉक्टर को दिखाओ, अदरवाइज वो क्या करे, करेगा, डिप्थीरिया आप पे हावी हो जाएगा, इन द सेंस हार्मफुल आपके लिए डे बाय डे उसका परसेंटेज डिप्थीरिया का बढ़ता चला जाएगा, ठीक है। तो अर्ली स्टेज में अगर आपको सिम्टम्स लग रहे हैं तो डॉक्टर को दिखाना चाहिए। तो do early detection of cases and carriers and their treatment, ठीक है। Isolate the patient and refer doctor to active immunization. जब भी आपको पता आपको हो जाए या दूसरे को हो जाए तो हम उसको आइसोलेट करेंगे उस पेशेंट को एंड एक्टिव इम्यूनाइजेशन डॉक्टर के पास जाएंगे, डॉक्टर के पास रिफर करेंगे फॉर एक्टिव इम्यूनाइजेशन, उसको इम्यून सिस्टम स्ट्रॉन्ग करने के लिए, ठीक है। एंड इस वैक्सीन का डीपीटी वैक्सीन, ठीक है। डिफाइन family planning, तो family planning क्या होता है, it refers to the practice that control and plan the number of children in the family, ठीक है। तो it is a type of practice, ठीक है, एक तरीका है जिसमें हम किसको कंट्रोल करते हैं, number of children in the family, ठीक है। तो control and plan the number of children in the family is called family planning, ठीक है। It is essential component for health care system, ठीक है। Following are objectives of family planning are to avoid unwanted pregnancies and to bring about wanted births, ठीक है। To regulate interval between pregnancies, determine the number of children in a family, to control the time, uh, which birth occur in a relation of ages of parents, to avoid the prevent variety of adverse effect on the health mother, fetus and children. तो ये आपको सबको पता है family planning के बारे में, तो इसमें कोई ज़्यादा मतलब आपको बताने की जरूरत नहीं है, ठीक है। फिर आता है different methods of family planning and contraceptive methods, ठीक है। तो ये भी आपको पता है contraceptive methods are preventive methods which help women to avoid unwanted pregnancies, ठीक है। टेम्परेरी मेथड्स क्या है, further divided into following groups. One is barrier methods, इसमें बैरियर कॉन्ट्रासेप्टिव्स और mechanical methods are used either to physically block the union of sperm or ovum, okay, or chemically inactive the sperms in the vagina, ठीक है। फिजिकल मेथड क्या है, इसमें बहुत सारे मेथड्स यूज किए जाते हैं, आप देख सकते हो। केमिकल मेथड क्या है, फोम क्रीम्स, सपोजिटरी, सपोजिटरी मैंने आपको डोजेस फॉर्म ऑफ ड्रग्स में पढ़ाया था, ठीक है। सॉल्युबल फिल्म्स, ठीक है। तो ये सारे मेथड्स हैं बैरियर मेथड्स के। इंट्रासेप्टिव डिवाइसेस भी यूज की जाती हैं। Intra uterine means inside the uterus, it is inserted into the uterus to prevent the conception. There are many types of contraceptive devices, but leaves, loop and copper T are the most commonly used devices, ठीक है। तो copper T is an example of leaves, loops and copper T is an example of intrauterine devices, ठीक है, to prevent the family means uh, used in family planning, ठीक है। Next, non-medical IUDs, मतलब intrauterine devices, non-medicated intrauterine devices is used. Medical uh, intrauterine devices is used like that metal contaminated IUDs and hormone containing IUDs, ठीक है। केमिकल मेथड्स में क्या है, main I am to using the chemical contraceptives. तो केमिकल कॉन्ट्रासेप्टिव्स अगर यूज किए जा रहे हैं तो उसको हम केमिकल मेथड्स में बोलेंगे, ठीक है। To stop the progress of sperm completely और kill them before they enter into the uterus, ठीक है। तो यूट्रस में जाने से पहले हम स्पर्म को यहाँ पे स्टॉप कर रहे हैं, ठीक है, या कंप्लीटली किल कर रहे हैं। This is also known as hormonal method, ठीक है। तो हार्मोनल मेथड किसमें आएगा, केमिकल मेथड में। As the contraceptive mainly consist of oestrogen and progesterone, ठीक है। तो कॉन्ट्रासेप्टिव्स इसमें कौन कौन से हैं, ओस्ट्रोजन एंड प्रोजेस्ट्रॉन, ठीक है। ऑरल पिल्स भी यूज करते हैं। एक ऑरल पिल्स किसमें, किसका एग्जांपल, केमिकल मेथड्स का, क्योंकि पिल्स जो है इसमें केमिकल्स यूज होते हैं, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए कि it is type of chemical methods, ठीक है। तो इसमें क्या यूज करेंगे, कंबाइंड पिल्स यूज करेंगे, sequential pills, mini pills, post coital pills and male pills, ठीक है।
स्लो रिलीज प्रिपरेशन जिसमें इंजेक्टेबल है, सबक्यूटेनियस इम्प्लांट्स हैं, ये भी डोजेस फॉर्म ऑफ ड्रग्स में पढ़ा होगा, वाजिनल रिंग्स हैं, ठीक है। तो ये क्या है, स्लो रिलीज प्रिपरेशंस है, ठीक है। नेचुरल मेथड्स में क्या है, एब्स्टिनेंस है, sexual abstinence literally means the complete stoppage of sexual contact, ठीक है। तो it is a completely effective method of birth control but is not practicable, ठीक है। दूसरा है क्वाइटस इंटरप्ट्स, ठीक है। तो ये सारे क्या है, natural method. It is also known as withdrawal method. It is oldest method for birth control practised by a man. It is in this method the penis is withdrawn from the vagina just before ejaculation, ठीक है। तो ये है क्वाइटस इंटरप्ट्स, ठीक है। तीसरा है सेफ पीरियड, ठीक है। ये भी आप अपने से पढ़ सकते हो। बेसल बॉडीज टेम्परेचर मेथड, ठीक है, ये भी एक तरीका है आपका नेचुरल मेथड्स का, ठीक है। प्रोलॉन्ग लैक्टेशन मेथड, ठीक है, ये भी एक तरीका है आपका नेचुरल मेथड्स का, ठीक है। Breast feeding to infant for six month in fifty percent female can prevent conception, ठीक है। नेक्स्ट आता है परमानेंट मेथड। परमानेंट मेथड्स क्या है, further divided into two types, male sterilization, इसको बोलते हैं वैसेक्टोमी, ठीक है। अगर हम मेल स्टरलाइजेशन अपना रहे हैं तो उस प्रोसेस को क्या बोलेंगे, वैसेक्टोमी, एंड फीमेल स्टरलाइजेशन को क्या बोलते हैं, ट्यूबेक्टोमी, ठीक है। तो ये दो मेथड्स हैं। तो tubectomy is known as female sterilization, आपको पता होना चाहिए, इससे क्वेश्चन आ सकता है यहाँ से। Vasectomy is done in males who do not want more children, ठीक है। It is simple operation and requires no hospitalization of the patient because operation requires hardly 15 to 20 minutes में ऑपरेशन आपका सक्सेस हो जाता है। The operation is done under local anaesthesia during which a small cut equal to size of grain of wheat is given on both sides of man scrotum, ठीक है। तो नेक्स्ट है आपका, ये हो गया आपका वैसेक्टोमी। ट्यूबेक्टोमी में क्या होता है, permanent method of family planning which is done in females, okay. Done operation is done in local anaesthesia during which small pieces of is fallopian tube is remove. तो इसमें क्या रिमूव किया जा रहा है वैसेक्टोमी में, इसमें आपका मेल स्क्रोटम, ठीक है, इसमें आपका मेल स्क्रोटम का ऑपरेशन हुआ है, मतलब इसमें जो ऑपरेशन हो रहा है इस पार्ट का मेल स्क्रोटम का हो रहा है, बट इसमें फैलोपियन ट्यूब का हो रहा है, ठीक है। स्मॉल कट, दोनों में स्मॉल कट्स की ही जरूरत है। The cut ends at tight so as to block the passage of egg cell, ठीक है। तो आपका ये हो गया, ठीक है। अब आता है आपका syphilis, गोनोरिया एंड aids, ठीक है। तो ये तीन disease के बाद इंपॉर्टेंट डिसीजेस हैं। So syphilis is a chronic infection caused by Treponema pallidum, ठीक है। तो इसका एजेंट आपको पता होना चाहिए कि syphilis किससे होता है, ट्रिपोनेमा पैलिडम, ठीक है। और it is a chronic infection, ठीक है। नेक्स्ट आता है प्राइमरी, इसमें आपका ये पता होना चाहिए कि syphilis टू टाइप्स का होता है, प्राइमरी एंड सेकेंडरी, ठीक है। और इसमें हाँ sorry for that, it is three types, primary, secondary and tertiary, ठीक है। तो प्राइमरी क्या होता है, lesions developed on the external genitalia but can be found in anywhere, ठीक है। इसमें कौन सा पार्ट आपका इफेक्ट हो रहा है, एक्सटर्नल जेनिटेलिया। सेकेंडरी syphilis में character appearance of non non pruritic red or pink macules, red papular lesions, necrotic lesions. Lesions are widespread, may involve palm, soles, face and scalp. Patient feels headache, sore throat and low irregular, irregular fever, ठीक है। तो ये सारे सिम्टम्स हैं सेकेंडरी syphilis के। टर्सरी syphilis के क्या है, lesions appear almost anywhere but particularly in the skin, subcutaneous tissue, bone, tongue, testis, liver and sinus. तो इतने ऑर्गन्स आपके अफेक्ट होते हैं टर्सरी syphilis में, ठीक है। मोड ऑफ ट्रांसमिशन अगर हम देखें कैसे फैलता है, तो infection of man and woman and source of infection are by direct sexual contact and transmitted through the placenta of infected mother to fetus, ठीक है। तो ये क्या है, मदर टू, मदर टू उसके बच्चे में भी जा सकता है, फीटस में जाएगा तो मतलब न्यू बॉर्न बेबी में disease होने के चांसेस हो जाते हैं, ठीक है। prevention एंड कंट्रोल कैसे करते हैं, avoiding extra marital sex and prostitutes, ठीक है, using condom to avoid spread, treatment with penicillin, erythromycin. तो इसमें देखो पेनिसिलिन एंड एरिथ्रोमाइसिन दो ड्रग यूज हो रही है, ठीक है। Providing health education about sexually transmitted disease and its problem, ठीक है। आपको इसका थोड़ा health education का नॉलेज भी होना चाहिए, ठीक है। गोनोरिया क्या होता है, it is infection of mucous membrane of the genito urinary tract with gram negative bacteria Neisseria gonorrhoeae, ठीक है। नाम क्या है, गोनोरोइया यहाँ पे है, देखो गोनोरोइया यहाँ पे है, बट इसका नाम क्या है, जीनस का निसेरिया गोनोरिया, ठीक है। तो कहाँ पे म्यूकस मेम्ब्रेन इसमें इफेक्ट हो रहा है, of the genito urinary tract, ठीक है। तो किस पार्ट का म्यूकस मेम्ब्रेन इफेक्ट हो रहा है, genit, genito urinary tract with gram negative bacteria, ठीक है। सिम्टम्स क्या है, जेनिटल ऑर्गन्स में इफेक्ट होगा, यूरिनरी ऑर्गन्स इफेक्ट होगा, rectum effect, eye, patient complaint dysuria, increase frequency of urination, yellowish white discharge from urethra. तो ये सारे मतलब सिम्टम्स हैं, ठीक है। इसमें सारे आपको पता होगा यूरिनरी क्या है, ये आपका आपको पता होगा। और तो एक कॉमन सिम्टम्स है, कोई इसमें कोई टफ नहीं है, ठीक है। इंक्यूबेशन पीरियड का थ्री टू टेन डेज है। मोड ऑफ ट्रांसमिशन कैसा है, सेक्सुअल कॉन्टेक्ट हो जाएगा, infected mother transmit the disease to fetus through placenta, क्योंकि प्लेटस प्लेसेंटा से क्या होता है कि सारे न्यूट्रिशन उस बच्चे को प्रोवाइड होते हैं, ठीक है। तो उसमें चांसेस होने, होने के रहते हैं इसका ट्रांसमिशन का। ब्लड ट्रांसफ्यूजन से भी हो सक-, हो सकता है, इन्फेक्शन निडल एंड इंजेक्शन से भी जा सकता है, ठीक है। Prevention control, avoiding unhealthy sexual contact, using condom by male partner, infected female should not conceive until fully recovered from the disease, treatment by drug like benzyl penicillin, norfloxacin. तो ये benzyl penicillin and norfloxacin is used in किसमें, गोनोरिया, ठीक है। Providing health education about sexually transmitted disease and problem, ठीक है। नेक्स्ट आता है आपका aids, ठीक है। तो aids के बारे में आपको पता होगा कि ये क्या है, ह्यूमन इम्यूनो डिफिशिएंसी वायरस, इसका फुल नेम है रिट्रोवायरस, इसका एजेंट है। It is a viral disease caused by retrovirus and ये इम्यून सिस्टम को अफेक्ट करेगा, ठीक है, मेनली टी लिम्फोसाइट्स, ठीक है, टी लिम्फोसाइट्स को ये अफेक्ट करता है।
Individual expose to numerous life threatening infection like neuro, तो उसको प्रॉब्लम क्या होता है, न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर एंड मैलिग्नेंसीज, ठीक है। तो ये सारे सिम्टम्स अराइज हो जाते हैं। टेन ईयर्स इसका इंक्यूबेशन पीरियड है, सबसे ज़्यादा है ten years. Mode of transmission कैसा है, वाजिनल और एनल सेक्स, ठीक है। Transmission through blood transfusion using infected needles of infection equipments and razors, ठीक है। प्लेसेंटल ट्रांसमिशन क्या है, from infected mother to fetus through placenta, ठीक है। हम prevention एंड कंट्रोल कैसे कर सकते हैं, by using condom, by keeping sexual contact with one person, using only disposal sterile needle and syringes, six screening of blood donors, ठीक है। तो ये सारे मेथड्स हैं फॉर prevention एंड कंट्रोल के, ठीक है। तो ये भी कोई आपको सब पता ही है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं what do understand by concept of diseases, describe disease causing agent and concept of prevention of disease. तो disease क्या होती है, it is define any deviation from normal functioning और state of complete physical और मेंटल वेलबींग, ठीक है। अगर कोई भी पेशेंट जिसका बॉडी मतलब पूरी बॉडी नॉर्मल तरीके से काम कर रही है, अगर उसमें कोई डिफेक्ट आ जाए तो उसको हम क्या बोलते हैं, उसमें कोई disease हो गई है। It is several spectrum ranging from mild cases to severe illness, ठीक है। किसमें थोड़ा कम सिम्टम्स देखे जाते हैं बट कुछ में ज़्यादा देखे जाते हैं। रिजल्ट ऑफ ए disease में भी रिकवरी, डिसेबिलिटी एंड डेथ, ठीक है। जिसके क्या हो सकता है, रिकवर भी हो सकता है वो disease, डिसेबल भी हो सकता है, पर्सन अफेक्ट मतलब पर्सन पे अफेक्ट कर जाता है, जैसे पोलियो वायरस, उसमें क्या है पैरालिसिस हो जाता है, डेथ, पर्सन की डेथ भी हो सकती है, ठीक है। disease काजिंग एजेंट क्या होते हैं, किसके द्वारा disease हो रही है, जैसे tuberculosis है, वो भी एक टाइप ऑफ disease, उसका एजेंट क्या है, माइकोबैक्टीरियम tuberculosis, ठीक है। तो the first link in the chain of disease transmission the disease causing agent, the disease causing agent defined है लिविंग और नॉन लिविंग सब्सटेंसेस। तो क्वेश्चन आ सकता है disease काजिंग एजेंट में भी लिविंग नॉन लिविंग, तो उसमें क्या है लिविंग और नॉन लिविंग दोनों हो सकते हैं। एक्सेसिव प्रेजेंस और absence of force which may initiate the disease process, ठीक है। तो disease काजिंग एजेंट में भी ब्रॉडली क्लासिफाइड बायोलॉजिकल एजेंट्स हो सकते हैं, जैसे living organism such as bacteria, virus, protozoan, fungi. Nutritional agents कौन कौन हो सकते होते हैं, proteins, fat, carbohydrate, vitamin and minerals, okay. इसमें क्या है, कैसे हो सकते हैं, अगर एक्सेस में ले रहे हो या उनकी कमी हो जाती है तो आपको न्यूट्री क्या है वो disease हो जाती है, ठीक है। तो न्यूट्रिएंट एजेंट भी एक फैक्टर है। फिजिकल एजेंट क्या हो सकते हैं, जैसे आपको हीट ज़्यादा लग जाए तो आपको बर्न्स प्रॉब्लम होगी, कोल्ड प्रेशर, इलेक्ट्रिकली रेडिएशंस, ठीक है। केमिकल एजेंट्स भी हो सकते हैं, जैसे fumes, dust, metal, gases like that, ठीक है। इंडोजेनस प्रोडक्ट्स, तो इंडोजेनस मतलब produce inside the body such as urea, uric acid, ketone, तो इनकी एक्सेस हो जाएगी तो ये act as a chemical agent. Urea क्या है आपका केमिकल, यूरिक एंड कीटोन क्या है, सब केमिकल एजेंट्स हैं, ठीक है। तो इससे भी आपको disease हो सकती है। मैकेनिकल में क्या होता है, मैकेनिकल फोर्सेस में रिजल्ट इन इंजरीज, ठीक है, जैसे क्रशिंग, टियरिंग, स्पेंस हो सकता है, इवन डेथ हो सकता है। तो ये सारे एजेंट्स हैं, ठीक है।
सिक्स है सोशल एजेंट, दे में poverty, smoking, alcohol, drug abuse, ठीक है। तो इसमें कौन से आते हैं, सो ये, ये सारे कैसे हैं, सोशल एजेंट्स, ठीक है। Absence of excess of health factor, excess or lack of hormones, nutrient can lead to variety of diseases, ठीक है। सेवन फैक्टर्स हैं disease काजिंग एजेंट्स के, ठीक है। कॉन्सेप्ट कैसे आप prevention ऑफ disease, ठीक है। प्रिवेंट कैसे उस disease को कैसे आप रोकथाम कर सकते हो। The goal of medicine to promote health, to preserve health, to restore health when it is impaired, to minimize suffering and distress. Prevention of a disease includes all three, all three goals. First one is level of prevention कि ठीक है, कौन सा लेवल आप अपना रहे हो। प्राइमरी prevention भी होता है, सेकेंडरी prevention भी होता है और टर्सरी prevention भी होता है, ठीक है। तो prevention थ्री टाइप्स का है। प्राइमरी में क्या होता है, prior to onset of disease, disease होने के पहले ही आप एक्शन ले लो, ठीक है। The interven the intervention is taken at the pre pathogenesis phase of disease. The interventions are health promotion and specific protection, ठीक है। या तो आपको, आपको थोड़ा health education के बारे में पता होना चाहिए, ठीक है, तो उसकी नॉलेज आपको इसमें प्राइमरी prevention में आ जाएगी, या स्पेसिफिक प्रोटेक्शन आप पहले से ही उसको अपने आप को प्रोटेक्ट कर रहे हो तो आपको disease होने के चांसेस नहीं है। तो ये सारे प्राइमरी prevention में आ जाएंगे। सेकेंडरी prevention क्या है, action taken at the early stage of disease which halt the progress of disease. आपको disease हो गई है, आपको पहले ही पता चल गया, ठीक है, तो ये सारे सेकेंडरी prevention. तो इसमें क्या हो-, होता है, हम प्रिवेंट मतलब उसको रोक लेते हैं disease को फर्दर स्प्रेड होने में, ठीक है। तो the mode of intervention early diagnosis and treatment, ठीक है। तो अर्ली डायग्नोसिस एंड treatment किसका करेक्टर है, सेकेंडरी prevention का। टर्सरी में क्या होता है, it is action taken after the disease has advance beyond the early stage, ठीक है। अर्ली स्टेज से मतलब क्या हो जा-, हो जाता है, एडवांस disease में कन्वर्ट हो जाता है, तब हम टर्सरी prevention. तो it is, uh, मतलब सबसे अच्छा है क्या, प्राइमरी और सेकेंडरी तक। टर्सरी में क्या होता है, डिसेबिलिटी, लिमिटेशन एंड रिहेबिलिटेशन, ठीक है। तो ये थोड़ा मतलब आपको घातक होता है जब वो टर्सरी prevention में हो जाता है, ठीक है। This measure minimize the suffering and help to patient to adjust with the rearrangement of health, ठीक है। नेक्स्ट आता है प्लेग, मलेरिया एंड फाइलेरियासिस, ठीक है। प्लेग के बारे में हमको पता है, highly fatal infection disease transmit from vertebrate animal to man under natural condition, ठीक है। काजियो यर्सिनिया पेस्टिस से होता है plague disease and primary disease of rodents, rodents का ये प्राइमरी disease है एंड वर्टिब्रेट एनिमल्स, ठीक है। However, human beings are affected incidentally. Vector of plague is rat fleas. तो वेक्टर ऑफ प्लेग कौन सा है, रैट फ्लीज, ठीक है। Occurrence human being in three forms, बम्बो क्या है, बुबोनिक, निमोनिक एंड सेप्टिसेमिक, ठीक है। तो ठीक प्लेग थ्री फॉर्म्स में एग्जिस्ट करता है, आप देख सकते हो, ठीक है। ट्रांसमिशन इसका कैसे होता है, bite and infected rat fleas, ठीक है। अगर आपको रेड फ्लीज ने बाइट कर लिया है, ठीक है, तो आपको चांसेस है प्लेग होने के। प्लेग इन्फेक्शन में आल्सो अकर बाय डायरेक्ट कांटेक्ट, ठीक है, with tissue of an infected animal, ठीक है। तो ये क्या है, ट्रांसमिटेड disease है। रूमेट Pneumonic plague spread directly from person to person by droplet infections, ठीक है, तो ये ड्रॉपलेट इन्फेक्शन से भी हो सकता है। बुबोनिक, बुबोनिक प्लेग क्या होता है? It is the lymph gland, in this lymph glands are affected and bubonic are form on neck, axilla and groins, ठीक है। तो बुबोनिक प्लेग क्या है? Lymph glands are affected in bubonic plague, ठीक है। न्यूमोनिक प्लेग क्या है? It is conveyed by droplet infection due to coughing and sneezing, ठीक है, तो ये होता है न्यूमोनिक, ठीक है। सेप्टिसेमिक प्लेग क्या होता है? It is blood is infected without the formation of buboes, ठीक है। prevention कंट्रोल कैसे कर सक-, कर सकते हो? तो early diagnosis and prompt notification to health authorities, ठीक है। आइसोलेशन, आप आइसोलेट करो जिस पेशेंट को हो गया है, ठीक है, और उसको मेडिकल treatment दो। Mass destruction of rodents by using rodenticide like zinc sulphate and barium carbonate, ठीक है। तो डिस-, जो भी रोडेंट्स हैं उनको हम जिंक सल्फेट और बैरियम कार्बोनेट यूज करके, ये क्या है आपके रोडेंटिसाइड्स, ठीक है। तो क्वेश्चन आता है विच इज रोडेंटिसाइड, तो zinc sulphate and barium carbonate act as a rodenticides, ठीक है। तो रोडेंट्स को हम डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, control of fleas by destruction spray of DDT and BSC का छिड़काव कर सकते हैं यहाँ पे। Immunization with plague vaccine containing killing plague bacilli, ठीक है, तो आप वैक्सीन भी यूज कर सकते हो, ठीक है। तो subsequent in two doses of 0.5 to 1.0 M L at 1 to 2 weeks interval, ठीक है। तो ये इंटर आफ्टर कुछ टाइम के बाद दो डोजेस इसमें, अ, आपको दी जाती हैं, ठीक है। और इसमें आपका हाफ मतलब कंटेनिंग किल्ड प्लेग आपको दिया जाता है बैसिलाई, ठीक है। कीमो कीमोप्रोफिलैक्सिस विद टेट्रासाइक्लिन, ठीक है, हम केमिकल एजेंट देके जैसे टेट्रासाइक्लिन, ठीक है, ये ड्रग देके हम क्योर कर सकते हैं, ठीक है, by giving health education to the community, ठीक है, ये कॉमन है सब में। मलेरिया किससे काज होता है? It is a malaria is caused by parasites of genus Plasmodium. तो किससे काज हो रहा है? प्लाज्मोडियम से मलेरिया आपका हो रहा है। नाम क्या है? प्लाज्मोडियम फैल्सिपेरम। तीन species, 1 2 3, 3 falciparum, Plasmodium ovale and Plasmodium malariae, ठीक है। तो तीन स्पीसीज हैं जिससे मलेरिया हो रहा है। It is transmitted human being by the bite of infected female Anopheles mosquito. तो इसका एजेंट्स कौन कौन है, ठीक है, एनाफिलीज मॉस्किटो से अगर आपको काट ले तो चांसेस हैं इसमें आपको मलेरिया होने के, ठीक है। It may also be transmitted by blood transfusion, ये ब्लड ट्रांसफ्यूजन से भी हो सकता है। It is disease of hot wet climates, ठीक है। Life cycle of malarial parasite, the female Anopheles mosquito become infected when it sucks the human blood containing gametocytes, ठीक है। तो अगर आपको कोई भी एनाफिलीज मच्छर काटता है और उसके गैमेटोसाइट्स अगर आपके ब्लड में पहुंच जाते हैं तो आपको मलेरिया होने के चांसेस हो जाते हैं। The sexual form of malarial parasites, the infected mosquito inoculate sporozoites into human blood. क्या डालता है आपका? स्पोरोजोइट्स, ठीक है। ये सबसे मतलब उसके स्पोरोजोइट्स ही सबसे खतरनाक होते हैं। Into the human blood which disappear within 30 minutes from the blood and enter the liver. ये स्पोरोजोइट्स सॉरी फॉर that, यहाँ पे थोड़ा हम फिर से रिपीट कर रहे हैं। इसमें क्या है, the female Anopheles mosquito become infected when it sucks the human blood containing gametocytes, ठीक है, the female form of malarial parasite, ठीक है, sorry the sexual form of malarial parasite, ठीक है। इन्फेक्टेड ये आपके काम का नहीं है, इसको छोड़ते हैं यहाँ पे। The infected mosquito inoculates sporozoite into the human blood. अब देखो मॉस्किटो क्या करता है, स्पोरोजोइट्स, ठीक है, कहाँ इंजेक्ट कर रहा है, ह्यूमन ब्लड में, ठीक है, जो कि आपको थर्टी मिनट्स के बाद वो ब्लड के जरिए कहाँ पहुंच रहे हैं, आपके लीवर में, ठीक है। After some days merozoites leave the liver, ठीक है, कन्वर्ट किसमें हो रहा है, sporozoite to merozoites, leave the liver and enter RBC, ठीक है, कहाँ पे इंटर हो रहे हैं, आपकी आरबीसीज में। Further multiplication takes place result in schizonts, ठीक है। तो पहले क्या बना, स्पोरोजोइट्स, ये क्वेश्चन आएगा कंफर्म है, स्पोरोजोइट बना, फिर मेरोजोइट्स बना, फिर सीजोन्स बना, ठीक है। Rupture of schizonts release more merozoites into blood and cause fever, ठीक है। तो नंबर ऑफ सीजोन्स क्या यहाँ पे रिलीज कर रहा है, मीरोजोइट्स, ठीक है। तो मीरोजोइट्स आपके ब्लड में बढ़ते जाएंगे और आपको फीवर फील होगा, ठीक है। Sexual cycle of malaria parasite, some the young trophozoites grow into the male and female form called gametocytes, ठीक है। Male and female gamete unite to form zygote, which grow in the stomach and Anopheles into the oocytes, which rupturing release number of sporozoite into the body cavity of insect. They then they enter into the salivary glands from where it transfer to healthy person by mosquito bite. तो इसमें कोई खास बात नहीं है, आपको बस इतना ध्यान रखना है कौन इसका एजेंट होता है और इसका खत, ए, सबसे पहले स्पोरोजोइट्स इंटर होते हैं ब्लड में, विच इज कन्वर्टेड टू, किस में कन्वर्ट होते हैं, मीरोजोइट्स में, ठीक है। And merozoites live and enter RBCs में इंटर हो रहे हैं और मल्टीप्लाई करते हैं अपने आप में, नम, मतलब अपनी नंबर्स बढ़ाते हैं। Convert schizonts and rupture of schizonts से क्या निकल रहा है, मीरोजोइट्स, ये आपके ब्लड में पहुंचते हैं और आपको फीवर काज करते हैं, ठीक है। सिम्टम्स क्या है कि fever along with chill, profuse perspiration, ठीक है, पर परस्पिरेशन और क्या है इसका, enlarge liver and spleen, headache and anaemia, ठीक है। तो आप जब भी जाओ, कोई भी पेशेंट है वो डॉक्टर के पास जाता है तो आप खुद ही बताएगा क्योंकि उसको सिम्टम्स ऑलरेडी दिखेंगे। फीवर अलोंग विद चिल, ठीक है, ठंडा लग के आपको जाड़े की प्रॉब्लम हो सकती है, प्रोफ्यूज परस्पिरेशन, ठीक है, इनलार्ज लीवर, आपका लीवर एंड स्प्लीन का साइज बढ़ जाएगा, हेडेक होगा, एनीमिया, ठीक है, जो पर्सन होगा एनीमिक हो जाएगा, मतलब उसमें हीमोग्लोबिन डिफिशियंसी हो जाएगी, ठीक है। prevention एंड कंट्रोल क्या कर सकते हैं, early detection and notification to health authorities, chemotherapy use कर सकते हैं, क्लोरोक्वीन, क्लोरोक्वीन एंड क्विनिन। ये आप, ये क्वेश्चन आए, मतलब चांसेस है 99% की which chemotherapy is used in malarial diseases, तो क्लोरोक्वीन हो गया, और क्लोरोक्वीन बोलो या क्विनिन, क्योंकि इसमें क्या है, क्विनिन में अगर क्लोरो लगा दो क्लोरोक्विनिन में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। Other suitable drugs, breeding a mosquito must be check and destruction mosquito larva by spraying DDT का छिड़काव आप भी कर सकते हैं यहाँ पे। तो क्या होगा, डिस्ट्रक्शन आप वहाँ पे मॉस्किटो को आप किल कर सकते हैं किससे, डीडीटी के स्प्रे से, ठीक है। Protection against mosquito bite by using mosquito nets, आप मॉस्किटो नेट्स भी यूज कर सकते हो, okay. Conducting health education program arrange कर सकते हो। और क्या, chemoprophylaxis by using drugs such as proguanil and pyrimethamine, ठीक है। तो ये दो ड्रग्स आप थोड़ा कीमोप्रोफिलैक्सिस में यूज किए जा रही हैं, ठीक है। तो इस इसको देख लेना, क्विनीन यूज की जा रही है तो तीन टाइप की ड्रग्स यूज की जा रही है यहाँ पे, ठीक है। फाइलेरियासिस का क्या होता है, it is caused by the infection with filarial worm known as Brugia malayi, ठीक है, एंड वाउचेरिया बैंक्रॉफ्टी, ठीक है। The parasite complete their life cycle in Wuchereria, किसमें कंप्लीट है, वाउचेरिया में कंप्लीट हो रही है, ठीक है। सिम्टम्स क्या है, fever accompanied by pain, tenderness, tendering of skin along with course of inflamed lymphatic vessels, inflammation of spermatic cord, temporary edema, ठीक है। ये सारे मतलब सिम्टम्स हैं। prevention कंट्रोल कैसे कर सकते हो, protection from mosquito bites by using mosquito nets and repellent creams, ठीक है। तो बहुत सारे रिपेलेंट क्रीम्स आती हैं, मॉस्किटो नेट्स आते हैं, इसका यूज करके आप प्रिवेंट कर सकते हो। Prevention of mosquito breeding by spraying insecticide use कर सकते हो यहाँ पे। Proper sanitary disposal and wastage, ठीक है। एक पर्टिकुलर जगह पे डालो और उस पर क्या है, हम डी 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 टी वगैरह डाल सकते हो, तो क्या कंट्रोल पा सकते हो उस ए, उसको उसके रोकथाम में, ठीक है। अर्ली डिटेक्शन डायग्नोसिस, ठीक है, treatment विद डाइथाइल कार्बाजामीन, तो diethyl carba carbamazine is used in filariasis, ठीक है। पीरियड ब्लड एग्जामिनेशन, एक टाइम के बाद ब्लड टेस्ट कराना चाहिए, health education to the public, ठीक है। नेक्स्ट आता है आपका, तो एक लेक्चर मैं यहाँ पे ये कर दे रहा हूँ, ठीक है, नहीं तो बहुत लंबा हो जाएगा तो आपको भी दिक्कत होगी, ठीक है। तो इसमें काफ़ी मतलब कवर हो गया है और जो बचा हुआ है एक लेक्चर मैं इसका और बनाता हूँ, तो इससे क्या होगा आपका पूरा कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से राइट शॉर्ट फिर से मैं नेक्स्ट मतलब फोर्थ लेक्चर में यहाँ से डिस्कस करूँगा, ठीक है। तो thank you for watching this video, ठीक है। और थोड़ा अच्छे से पढ़ो, ठीक है। कौन सी disease है ये पढ़ना है आपको, कौन काज कर रहा है मतलब काजिंग एजेंट्स पढ़ना है, इस तरह से पढ़ना है, ठीक है। कोई भी ड्रग्स अगर कौन सी disease में कौन सी ड्रग्स यूज हो रही है, तो इससे इस टाइप से क्वेश्चन आ सकते हैं आपके, ठीक है।